बच्चों नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में आपका स्वागत है। जैसा कि मैंने वादा किया था 25 क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आपके सामने। पहला क्वेश्चन, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? चलिए फटाफट अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और इसकी पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, मैं वहीं पर इसकी पीडीएफ दे दूंगा। अगर आपने Whatsapp Group ज्वाइन किया है तो वहां पर भी हम उपलब्ध करा देंगे, दोनों जगह हम इसकी पीडीएफ देंगे, इसलिए आप, और वो पीडीएफ सॉल्व होगी, जहां पे अनसॉल्व्ड है आप इसके उत्तर दीजिए और हम भी साथ-साथ आपसे डिस्कस करते चलेंगे। चलिए फटाफट कमेंट कीजिए। पहला प्रश्न है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? इसका सही आंसर कौन सा होगा? प्रिय प्रवास, पृथ्वीराज रासो, साकेत, अनघ। चलिए फटाफट गेस कीजिए कौन सा होगा। प्रिय प्रवास, पृथ्वीराज रासो, साकेत, अनघ। चलिए अब देखिए, अनघ ये तो मैथिली शरण गुप्त जी का है, साकेत भी मैथिली शरण गुप्त जी का है, लेकिन ये दोनों प्रथम नहीं है। पृथ्वीराज रासो ये हिंदी का प्रथम महाकाव्य कहा जाता है, लेकिन ये खड़ी बोली का नहीं है। अगर आपसे पूछा जाए कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है, प्रथम, केवल प्रथम, तो ये पृथ्वीराज रासो है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हिंदी खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है, खड़ी बोली अगर नाम लगा दिया जाए तो वो प्रिय प्रवास है, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध जी का ये है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न हमारा है झरना के रचयिता। झरना एक काव्य है जिसके रचयिता कौन है? प्रसाद यानी जयशंकर प्रसाद, निराला यानी कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, पंत यानी कि सुमित्रानंदन पंत, या फिर महादेवी यानी महादेवी वर्मा। प्रसाद, निराला, पंत, महादेवी वर्मा, ये चार छायावादी स्तंभ है, इनमें से एक की रचना है झरना। चलिए गेस कीजिए, फटाफट कमेंट कीजिए किसकी रचना है झरना। चलिए हम आपको बता देते हैं कि इन प्रसाद की रचना है आपकी झरना। जयशंकर प्रसाद ने झरना लिखा था। प्रेम पथिक, झरना, आंसू, लहर, कामायनी, कानन कुसुम, ये सब किसके हैं? जयशंकर प्रसाद के हैं। तो वहीं से झरना जयशंकर प्रसाद जी का एक काव्य है। प्रश्न नंबर तीन, तीसरा प्रश्न है कि छायावादी युग के कवि निम्न में से कौन हैं? इनमें से तीन छायावादी युग के नहीं हैं और एक छायावादी युग के हैं, बताइए। मैथिली शरण गुप्त द्विवेदी युग के कवि हैं। दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर, ये छायावादी युग के हैं, परंतु इनको पूर्णतया छायावादी युग के कवि नहीं कहा जा सकता। वो इसलिए क्योंकि ये सांस्कृतिक, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवि हैं और ये प्रगतिवाद के युग में भी इन्होंने काव्य रचना की है, इसलिए अधिकतर प्रगतिवाद में जाते हैं और उससे ज्यादा ये राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा जो समकालीन छायावादी कवियों में चल रही थी, छायावाद युग के समान चल रही थी, ये वहां के कवि हैं। तो इनको पूर्णतया हम रहस्यवादी भावना वाले कवि यानी कि छायावादी कवि नहीं मान सकते। तो इनको हम छायावाद के कवि कह सकते हैं, लेकिन मुख्यतया नहीं है। मुख्यतया रामनरेश त्रिपाठी जी भी नहीं हैं और ये हैं आपके निराला। डी इसका ऑप्शन सही है, इसका ऑप्शन डी सही है, राम सॉरी निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। चौथा प्रश्न आपके स्क्रीन पर बताइए, नई कविता के महत्वपूर्ण कवि कौन है? नई कविता के महत्वपूर्ण कवि इनमें से कौन है? क्या अज्ञेय हैं, जगदीश गुप्त हैं, रामनरेश त्रिपाठी हैं या फिर सुंदरदास हैं? नई कविता के महत्वपूर्ण कवियों की हम बात कर रहे हैं, नई कविता। तो नई कविता अज्ञेय की नहीं है क्योंकि ये प्रयोगवादी कवि हैं। रामनरेश त्रिपाठी की भी नहीं है, सुंदरदास ये तो कहाँ चले गए आप, कृष्णदास, सुंदरदास, मलूकदास वहां चले गए भक्ति काल में। जगदीश गुप्त जो है, डॉक्टर जगदीश गुप्त, ये नई कविता के मूलतः कवि हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पांच है, निम्न में से जयशंकर प्रसाद की रचना कौन सी है? जयशंकर प्रसाद की रचना यानी प्रसाद जी की रचना पूछी गई है, झरना, अनामिका, पल्लव, तुलसीदास। बताइए कौन सी है जयशंकर प्रसाद जी की रचना? तो इसका पहला आंसर है ए ऑप्शन इसका सही है, इसमें जयशंकर प्रसाद की रचना झरना है। निम्न में से छठा प्रश्न है, निम्न में से रीति मुक्त कवि कौन है? रीतिमुक्त कवि कौन है? घनानंद, बोधा, आलम, बिहारी, भूषण, दिनकर कौन है रीतिमुक्त कवि? अब दिनकर का संबंध तो रीति से काल से है ही नहीं, दिनकर दिनकर का संबंध रीति काल से है ही नहीं, तो घनानंद को मानते हैं हम, ठीक है, घनानंद ए ऑप्शन सही है। रीतिमुक्त कवि घनानंद है, बिहारी रीति सिद्ध है और भूषण रीतिमुक्त है, सॉरी भूषण रीतिबद्ध हैं। सातवां प्रश्न, कठिन काव्य के प्रेत, कठिन काव्य के प्रेत कौन है? कठिन काव्य के प्रेत घनानंद, बिहारी, भूषण, केशवदास कौन है? तो इसका ऑप्शन डी सही होगा, डी यानी कि आपके केशवदास, कठिन काव्य के प्रेत केशवदास कहे जाते हैं। रामचंद्रिका के रचयिता घनानंद, बिहारी, भूषण, केशवदास, इसके लिए आप कमेंट कीजिए जल्दी से, कौन है जानते होंगे आप। तो रामचंद्रिका के रचयिता केशवदास कौन है? केशवदास, यानी कि डी ऑप्शन इसका भी सही है। ये तीन ऑप्शन कट जाते हैं। चलिए नौवां क्वेश्चन आपके लिए, रामधारी सिंह दिनकर किस काव्यधारा से जुड़े हुए हैं? अभी हमने चर्चा की, अभी हमने चर्चा की, क्या छायावाद के हैं, क्या प्रगतिवाद के हैं, क्या राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के हैं या फिर केशवदास के।
सॉरी केशवदास यहाँ पे ऑप्शन गलत हो गया, इसको हटाइए, तीन ऑप्शन रखिए आप। छायावाद के हैं, प्रगतिवाद के हैं, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा कहाँ के हैं? रामधारी सिंह दिनकर किस काव्यधारा से जुड़े हैं? तो जब काव्यधारा का नाम है तो चलिए हम काव्यधारा का नाम ले लेते हैं। सी ऑप्शन सही है, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवि जो हैं रामधारी सिंह दिनकर हैं। दसवां प्रश्न आपके सामने ये रहा, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त निम्न में से कौन सी रचना है? ज्ञानपीठ पुरस्कार किस पर मिला था? पल्लव पे मिला था, कामायनी पे मिला था, साकेत पे मिला था या फिर यामा पे मिला था? यामा किसकी है? महादेवी वर्मा की है, पल्लव पंत की है, कामायनी प्रसाद की, साकेत मैथिली शरण गुप्त की है। इनमें से किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त है? तो वो है आपकी यामा। यामा किसने रचा था? यामा महादेवी वर्मा की रचना है, इस पे ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको प्राप्त है। और चिदम्बरा पर पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त है। बहुत महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, इनको आप ध्यान में रखिए। ग्यारहवां प्रश्न, साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त निम्न में से कौन सी रचना है? हित तरंगिणी, हिम तरंगिणी या चिदम्बरा या परिमल? साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त निम्न में से कौन सी रचना है? हिम तरंगिणी, हित तरंगिणी, चिदम्बरा या परिमल? तो हित तरंगिणी तो, तो कृपाराम की है, हित तरंगिणी कृपाराम की है, ठीक है, कृपाराम। और ये कृपाराम रीतिकाल के हैं, तो भैया पहला ऑप्शन तो वैसे ही कट जाता है। चिदम्बरा पर ज्ञानपीठ मिला था, परिमल पंत की रचना है। हिम तरंगिणी बी ऑप्शन इसका सही है, माखनलाल चतुर्वेदी की रचना है हिम तरंगिणी, 1955 में इसमें इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। निम्न में से कृष्ण काव्यधारा का प्रतिनिधि कवि कौन सा नहीं है? कौन कवि कृष्ण काव्यधारा का नहीं है? तो आप याद कीजिए, अष्टछाप के कवियों को याद कीजिए, क्योंकि अष्टछाप के कवि कृष्ण काव्यधारा के हैं और इसमें वो तीन कवि मिलेंगे आपको। तो कृष्ण काव्यधारा के प्रतिनिधि कवियों में अष्टछाप के कवि थे और इसमें अष्टछाप के तीन कवि वर्णित हैं, एक नहीं है। तो चलिए उस कवि को ढूंढिए जो अष्टछाप में नहीं था, सुकुपक्रछि गोचन। अब ये तीनों आपके अष्टछाप के हैं, ये तीनों। अग्रदास, डी ऑप्शन इसका सही है, क्योंकि ये राम काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि हैं अग्रदास। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, तेरहवां प्रश्न है आपका। तेरहवां प्रश्न है, निम्न में से कृष्ण काव्यधारा का प्रतिनिधि कवि कौन है? कृष्ण काव्यधारा का प्रतिनिधि कवि है कौन, ये पूछा गया है, कौन है? तुलसीदास हैं, अग्रदास हैं, हृदय राम है, छीत स्वामी हैं। बताइए कौन है? तुलसीदास कृष्ण काव्यधारा के हैं, सभी जानते राम के हैं, तो ये ऑप्शन कट जाता है। अग्रदास भी राम काव्यधारा के और हृदय राम भी हनुमान नाटक इन्होंने लिखा है, इसलिए राम काव्यधारा के हैं। छीत स्वामी डी ऑप्शन इसका सही हो जाता है।
कृष्ण काव्यधारा के कवि। और चौदहवां प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि कौन हैं? रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि कौन है? मैं बार बार कह रहा हूं, अगर आपको इसकी पीडीएफ की आवश्यकता है तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है। और अगर आपको Whatsapp Group से जुड़ना चाहते हैं तो उस पर भी जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम या व्हाट्सएप दोनों की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। देर मत करिए, जल्दी से शेयर कर दीजिए और इसकी पीडीएफ तुरंत ले लीजिए। वीडियो के समाप्त पर तुरंत ही पीडीएफ आपको उपलब्ध हो जाएगी। तो राम रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि कौन है? तुलसीदास, शकरदास, हृदयराम, छीत स्वामी। तो रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि इसमें से पूछा गया है, ठीक। तो रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि, देखिए क्वेश्चन में कुछ दिक्कत आ गई, यूं क्योंकि इसमें एक दो तीनों हैं। रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि कौन नहीं है, यहाँ पे नहीं लगाना हम भूल गए हैं, तो आप ध्यान में रखिए ये तीनों जो हैं रामाश्रयी काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि हैं, ठीक है। छीत स्वामी नहीं है तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा यहाँ पर नहीं लगाने के बाद। चलिए चौदहवां प्रश्न है, कला और बूढ़ा चांद, कला और बूढ़ा चांद पर सुमित्रानंद पंत को कौन सा पुरस्कार मिला था? कला और बूढ़ा चांद पर सुमित्रानंद पंत को कौन सा पुरस्कार मिला था कला और बूढ़ा चांद पर? तो सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार इनको मिला था कला और बूढ़ा चांद पर। ए ऑप्शन सही है। गीतिका काव्य संग्रह के रचयिता कौन है? तो निराला हैं। इनकी एक ट्रिक है अपगीतु, अपगीतु, अनामिका, परिमल, गीतिका और तुलसीदास, ये किसकी रचना है? निराला की है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाता है। खुमाण रासो के रचयिता कौन है? सोलहवां प्रश्न। खुमाण रासो, चारों ऑप्शन आपके सामने, इसके लिए कमेंट कीजिए। खुमाण रासो बहुत आता है, चलिए फटाफट कमेंट कीजिए। हाँ कौन है, चलिए देखते हैं कौन सही बताता है। चलिए बहुत अच्छे। अब ये जगनिक हैं, पृथ्वीराज या दलपत हैं या फिर मुनिजिन विजय हैं, कौन है खुमाण रासो के रचयिता? तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाता है, खुमाण रासो के रचयिता दलपति विजय हैं, ठीक है। सत्रह क्वेश्चन, परमाल रासो किसने लिखा? परमाल रासो भैया एक आल्हा खंड है जिसको जगनिक ने लिखा है। बहुत बार, हजारों बार ये क्वेश्चन आपके सामने आया होगा और हजारों बार इसको आपने पढ़ा होगा। चलिए अठारहवां प्रश्न, वीरगाथा काल के कवि कौन हैं? वीरगाथा काल के कवि कौन हैं? घनानंद, पृथ्वीराज, चंद्र शर्मा गुलेरी या चंद बरदाई। देखिए घनानंद तो रीतिमुक्त के हैं, रीतिमुक्त के हैं, रीतिकाल रीतिकाल के हैं। पृथ्वीराज ये तो कवि है नहीं, ये तो राजा थे। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ये तो आधुनिक काल के हैं। और चंद बरदाई यही जो थे आदिकालीन यानी वीरगाथा काल के महानतम कवि हैं, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाता है। और उन्नीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, किस कवि को राष्ट्र कवि कहा जाता है? रामधारी सिंह दिनकर को भी कहा जाता है और राम उसको सॉरी रामधारी सिंह दिनकर को भी कहा जाता है और मैथिली शरण गुप्त को भी कहा जाता है। द्विवेदी युगीन कवि हैं, मैथिली शरण गुप्त, इसका ए ऑप्शन सही हो जाता है। चिदम्बरा पर किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? अभी हमने बताया था, सी ऑप्शन इसका सही है, पंत को मिला था। इक्कीसवां प्रश्न और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तार सप्तक के प्रकाशक कौन है? तार सप्तक के प्रकाशक या संपादक पूछ सकता है, तो तार सप्तक जिसमें सात कवियों का समूह था और तार सप्तक एक पत्र निकलता था और सात कवि थे, उन सात कवियों की रचनाएं छपती थीं। प्रथम सप्तक था तार सप्तक, तो ये थे अज्ञेय, इसका डी ऑप्शन सही है। बाईसवां प्रश्न है, तार सप्तक के संपादक कौन है? तो चाहे संपादक पूछे चाहे प्रकाशक पूछे, दोनों अज्ञेय जी को आप लगा देंगे, इसमें डी ऑप्शन सही है, अज्ञेय। छायावाद की प्रमुख प्रवृत्ति निम्न में से कौन है? देखो हम प्रवृत्तियां और विशेषताएं पढ़ा चुके हैं, ऐसे प्रश्न आ सकते हैं इंटरमीडिएट में भी, इसलिए प्रवृत्तियां सब याद कर लीजिए और विशेषताएं याद कर लीजिए, हम ऑलरेडी वीडियो दे चुके हैं। प्रगतिशील चेतना, रहस्यवादी भावना उपयुक्त दोनों या कोई नहीं। छायावाद की प्रमुख प्रवृत्ति निम्न में से कौन है? तो भैया बी ऑप्शन तो सभी जानते हैं, रहस्यवादी भावना, प्रगतिशील चेतना, ठीक है, तो सी ऑप्शन उपयुक्त दोनों सही हैं। चौथे सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? चौथे सप्तक का प्रकाशन कब हुआ था? 1943, 1951 या फिर उन्नीस तो इसका ऑप्शन सी सही है, उन्नीस चौथे सप्तक का प्रकाशन हुआ था। हम एक बात और आपसे क्लियर कर देना चाहते हैं, देखो एक तो 1943 में तार सप्तक, फिर 1943 से उन्नीस सौ इक्यावन में, फिर इक्यावन से उनसठ में, उनसठ से उन्यासी, ये 20 साल बाद छपा था, वैसे आठ आठ साल बाद छपते थे। चलिए ये चौबीसवां प्रश्न है और शायद पच्चीसवां प्रश्न हम भूल गए हैं। चलिए पीडीएफ मिलते ही आपको पच्चीसवां प्रश्न भी उसी के साथ मिल जाएगा, उसका आंसर भी मिल जाएगा। आप जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन के लिंक से ज्वाइन कर लीजिए, और अगर उसको नहीं ज्वाइन किया है तो Whatsapp Group ज्वाइन कर लीजिए, या फिर दोनों ज्वाइन कर सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।